अगर आपका बच्चा छोटा है और आप अमने बच्चे के लिए एक टिफिन बॉक्स और वाटर बॉटल का रिवियो करने वाली हूँ मैंने दोरों ही प्रोडेक्ट्स को ओफ्लाइन परचेस किया है ये ओनलाइन भी अविलेबल है ये मुझे कितने के रिसीव हुए है ओनलाइन इंदी क्या प्राइस चल रही है ये टिफिन लीक प्रूफ है या नहीं तो मैं सब इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ बने रही है वीडियो के एंड तक तो चल ये बात करते हैं अब लंच बॉक्स की ये है फ्लैर कंपनी का मीडियम इंसुलेटि स्टेल स्टील लंच बॉक्स ये लंच बॉक्स तीन कलर्स में अवेलेबल है पिंक, ब्लू एंड ग्री तो मैंने एक ग्रे कलर चूस किया है इसमें फोर साइट क्लिप लॉकिंग सिस्टम दिया गया है तो चलिए अब इसे ओपन करके देखते हैं तो बात करें अगर कॉलिटी की तो कॉलिटी तो इसकी काफी अच्छी लगी मुझे और इसमें ये भी दावा किया गया है कि ये फूट ग्रिड मटेरिल से बना हुआ है और इसमें हाई कॉलिटी इंसुले सिस्टम आ अब मैं इसे टेख गया है कि इसे पानी बहार आता है या नहीं कि ढमिञा है श स सो आधशा है बिल्कुल भी बहन नहीं आया है तो ये लीक प्रूफ तो है ये चो टिफिन बॉक्स है ये मैंने अपनी लोकल मार्केट से ही लिया है और मुझे ये 650 रूपीज में मिल गया था मेरा बेटा अभी छोटा है और मैं अपने बीटे को लंच बॉक्स में सॉलिड चीज़े देना ही पसंद करती हूँ जैसे की रोटी सबजी तो ये टिफिन उसके लिए परफेक्ट है अगर आप अपने बच्चे को लिक्विड देना पसंद करते हैं लंच में तो मैं आपको बता दू कि लंच बॉक्स मीडियम इंसुलेटर है तो चलिए आप वाटर बॉटल भी ओपन क के साथ आता है इसमें डबल वाल इंसुलेशन की वज़े से हॉट वाटर इसमें 18 आज तक स्टे कर सकता है और कॉल्ड वाटर 24 आज तक और इसमें हाई कॉलिटी का स्टील यूज किया गया है इसे मैंने लोकल मार्केट से 780 रूपीज में पर्चेस किया है और ये Amazon पे भी अविलेबल है और इसकी कॉस्ट वहाँ पर 750 शो हो रही है हलांकि इस बॉटल का जो MRP है जो इस बॉटल की कवर पिल दिया गया है वो है 995 लेकिन शॉपीबर ने मुझे ये 780 रूपीज में दिया है अगर आप इस बॉटल को पर्चेस करना चाहते है और तो डेफिनेटल आप कर सकते हैं ये Amazon पे 750 रूपीज में अविलेबल है लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे तो आप वहाँ पर चक कर ले तो अगर आप इस बॉटल को लाइक करे शेयर करे कॉमेंट करे और चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले इस चैनल पे आप आपको रिव्यू वेडियोज ही देखने को मिलेंगे अगर आप रिव्यू वेडियोज देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्स्राइब जरूर कर ले